Doppler effect, Doppler effect है, देखो डॉपलर साइंटिस्ट का नाम है, पहले तो कोई ऐसी कोई नई चीज नहीं है, डॉपलर साइंटिस्ट का नाम है। तो डॉपलर ने एक इफेक्ट नोट किया। डॉपलर कहता है जब एक एम्बुलेंस आती है, आँख बंद करके खड़े हो जाओ, आप बता सकते हो एम्बुलेंस पास आ रही है, क्योंकि उसकी जो सायरन की जो आवाज है, जो पिच है, फ्रीक्वेंसी है, वो तीखी हो जाती है जब वो पास आती है, और जैसी एम्बुलेंस क्रॉस करती है वो आवाज थोड़ी फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है। जबकि एम्बुलेंस वाले से पूछो, वो कहे मैंने तो, मैंने तो फ्रीक्वेंसी को चेंज किया ही नहीं, सायरन बजाता जा रहा हूँ, मेरे का कसूर है उसमें, सुनने वाला देखे क्या कर रहा है। तो ऐसा लगता है कि फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है जब कोई सायरन बजाता हुआ पास आ रहा है, श्रिलनेस बोलते हैं, श्रिलनेस बढ़ रही है और श्रिलनेस कम हो रही है। इस अफेक्ट को कि फ्रीक्वेंसी हट के सुनाई देती है, कोई चीज पास आ रही है, सोर्स पास आ रहा है, सायरन पास आ रहा है, फ्रीक्वेंसी ज्यादा सुनाई देती है, दूर जा रहा है फ्रीक्वेंसी कम सुनाई देती है, इस इफेक्ट को Dopplers effect बोलते हैं। तो पहला पॉइंट क्लियर है, क्या है Dopplers effect? ये इफेक्ट सिर्फ साउंड में ही नहीं, लाइट में भी देखने को मिलता है। अगर स्टार अर्थ के पास आ रहा है, स्टार बहुत दूर है, पर अगर कोई स्टार पास आ रहा है तो फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट नॉर्मल से ज्यादा दिखाई देती है, और अगर दूर जा रहा है तो फ्रीक्वेंसी कम दिखाई देती है। और जब फ्रीक्वेंसी चेंज होती है लाइट की तो लाइट का कलर चेंज हो जाता है। तो कलर चेंज होता है इसलिए होता है क्योंकि वो जो सोर्स है लाइट का वो मूव कर रहा है। ये अफेक्ट तब देखे जाते हैं जब सुनने या देखने वाला और सोर्स में से कोई भी एक मूव करे। अगर एम्बुलेंस वहीं खड़ी है, मैं भी खड़ा हूं, तो ये अफेक्ट नोट नहीं हो सकता, आपको एक जैसी फ्रीक्वेंसी सुनाई देगी। लेकिन अगर इनमें कोई रिलेटिव मोशन होगा, कोई एक मूव करे जैसे मर्जी, चाहे पास चाहे दूर, कैसे भी, तो उस केस में इनमें Doppler effect नोट किया जाएगा, फ्रीक्वेंसी चेंज दिखाई सुनाई देगी। तो इसके अंदर it is a phenomena of change in apparent pitch of the sound, pitch means frequency, due to relative motion between source of the sound and listener. ये मैंने एग्जांपल दे दिया इसमें कि जब कोई pitch of the sound appears more, जब source of the sound and listener are approaching each other, और पिच कम सुनाई देती है जब वो दूर जा रहे होते हैं। अब इसमें कुछ केसेस हैं, जैसे मान लें एक एम्बुलेंस खड़ी है, सायरन बजा रही है, तो उसको सोर्स बोलते हैं, साउंड का सोर्स है वो, और मैं ऑब्जर्वर या लिसनर हूं। पहला केस है कि मैं खड़ा हूं, ऑब्जर्वर खड़ा है, और जो सोर्स है एम्बुलेंस वो पास आ रही है, तो मेरे को फ्रीक्वेंसी क्या सुनाई देगी? एक्चुअल फ्रीक्वेंसी साउंड की न्यू नॉट है, मेरे को क्या सुनाई देगी, ये क्वेश्चन है। दूसरा केस है मैं खड़ा हूं और इस बार सोर्स साउंड का पास नहीं आ रहा, दूर जा रहा है। दूसरा केस, फ्रीक्वेंसी कम सुनाई देगी, कितनी? दूसरा केस। तीसरा केस, एम्बुलेंस या सोर्स वहीं खड़ा है, मैं एम्बुलेंस के पास जा रहा हूं, तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा सुनाई देगी। कितनी? तीसरा फॉर्मूला। चौथा, मैं एंबुलेंस से दूर जा रहा हूँ, चार, फ्रीक्वेंसी डिफरेंट हो जाएगी। पाँच, एंबुलेंस और मैं, सोर्स और मैं एक दूसरे के पास आ रहे हैं दोनों, पाँच। छठवां केस, एंबुलेंस इधर जा रही है, मैं इधर जा रहा हूँ, सिक्स्थ। सेवंथ केस, एंबुलेंस उधर भाग रही है, मैं एंबुलेंस के पीछे भाग रहा हूँ। नेक्स्ट, मैं इधर भाग रहा हूँ, एंबुलेंस मेरे पीछे भाग रही है। आठ केस बनते हैं टोटल। तो आपको इन टाइप के क्वेश्चंस में सिर्फ न्यूमेरिकल में केस आइडेंटिफाई करना है, कौन किसके पास आ रहा है और दूर जा रहा है, बस वो फॉर्मूला फिट करने आंसर आ जाएगा। सारी गेम ही सिर्फ केस आइडेंटिफिकेशन की है, फॉर्मूला की है कि आपने कौन सा फॉर्मूला कब फिट करना है, और कुछ नहीं है इसमें। तो मैं आपको फॉर्मूला बताता हूं क्या फॉर्मूलाज हैं। पहला केस है when source move toward stationary listener, सुनने वाला खड़ा है, सोर्स मतलब एंबुलेंस जो सायरन बजा रही है वो पास आ रही है। तो इसको स-, वैसे साउंड तो लॉन्गिट्यूडनल है, पर हम इसको रस्सी की हेल्प से समझते हैं। एक अगर स्ट्रिंग है, सोर्स यहां पे खड़ा हुआ है, ऑब्जर्वर यहां पर खड़ा हुआ है, तो एक वेव पल्स ऐसे जनरेट हुई, बात खत्म हो गई। लेकिन अगर सोर्स हॉर्न बजाता हुआ भाग रहा है, तो सोचो मैं रस्सी में वेव जनरेट करूंगा, लेकिन भागते हुए, भागते हुए करूंगा, तो जब मैं यहां से यहां आऊंगा और सुनने वाला यहीं पर है तो वेव खत्म यहीं पे होगी, तो ओवरऑल नई वेव की वेवलेंथ थोड़ी सी कम हो जाएगी। पहले वेवलेंथ ज्यादा थी खड़े होके, भागते हुए वेव जनरेट हो रही है, वेवलेंथ थोड़ी सी कम हो गई, वेवलेंथ कम हुई, फ्रीक्वेंसी बढ़ गई। बस ये निकालना है कितनी फ्रीक्वेंसी बढ़ी। तो ये इफेक्ट क्यों हो रहा है? क्योंकि वेवलेंथ में थोड़ा सा डिक्रीज देखा जा रहा है। ठीक है यहां तक। तो इसमें मान लो टोटल वेवलेंथ, एक्चुअल वेवलेंथ जो थी वो लैम्डा नॉट थी, ये सोर्स भागता हुआ आ रहा है, इसकी वेलोसिटी वी एस है, और एक टाइम पीरियड का क्वेश्चन है क्योंकि एक wave pulse capital T time में जनरेट हो रही है, तो कैपिटल टी टाइम में ये सोर्स यहां से यहां आ रहा है, तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड कितना है, V S into time period of one oscillation. और टाइम पीरियड क्या होता है, वन अपॉन फ्रीक्वेंसी, तो ये टाइम पीरियड है। तो यहां से नई वेवलेंथ क्या आई, लैम्डा एपरेंट। लैम्डा एपरेंट यहां से यहां तक की वेवलेंथ है। लैम्डा एपरेंट होगा क्या, लैम्डा नॉट जो एक्चुअल थी इसमें से इसे माइनस कर दो, तो आपके पास ऐसा कुछ केस आएगा। तो लैम्डा एपरेंट क्या आएगा, लैम्डा नॉट माइनस ये टर्म आएगी। लैम्डा नॉट क्या होती है, V upon nu naught, actual जो फ्रीक्वेंसी है, ये लैम्डा एपरेंट आ गई। तो अब न्यू एपरेंट क्या होगा, न्यू एपरेंट का मतलब velocity by lambda apparent. Lambda apparent ऊपर से नीचे पुट करके ये फॉर्मूला आ गया, प्रूफ आता नहीं है, फॉर्मूला नंबर वन नोट हो गया।
कि आपकी जो फ्रीक्वेंसी है एक्चुअल फ्रीक्वेंसी न्यू not है वेलोसिटी ऑफ साउंड सायरन की जो वेलोसिटी ऑफ साउंड है, वो वी है 332 और ये वेलोसिटी ऑफ सोर्स है। तो जब भी सोर्स ऑब्जर्वर के पास आएगा, आप ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और फ्रीक्वेंसी की वैल्यू को निकाल लेंगे। ये पहला फॉर्मूला है। ठीक? दूसरा फॉर्मूला, अगर ऑब्जर्वर तो वहीं खड़ा है, सोर्स पास आने की बजाय दूर जा रहा है तो कुछ नहीं करना, जहाँ माइनस वी एस है, अगले में प्लस वी एस कर देना बस। तो पहला फॉर्मूला क्या है? अगर सोर्स पास आ रहा है, लिसनर खड़ा है, पहला फॉर्मूला। सोर्स दूर जा रहा है, लिसनर खड़ा है, दूसरा फॉर्मूला। बस न्यूमेरिकल में आइडेंटिफाई करने की बात है कि कौन सा केस कब गिवन है, बस। ठीक, यहाँ तक क्लियर है? यहाँ तक दो फॉर्मूलाज क्लियर है। तीसरा फॉर्मूला फॉर्मूला करेंगे बस। When listener move towards stationary source, भाई अब एंबुलेंस तो खड़ी है, सोर्स तो, अब मैं लिसनर उसके पास जा रहा हूँ, तो अगर मैं पास जा रहा हूँ तो ये formula v plus u naught, u naught का मतलब velocity of observer divided by v sound की स्पीड इनटू एक्चुअल। ये तब लगेगा जब ऑब्जर्वर पास जा रहा है और सोर्स खड़ा है। अब अगर ऑब्जर्वर एंबुलेंस से दूर जा रहा है या सोर्स से दूर जा रहा है तो you not की जगह माइनस you not, चौथा फॉर्मूला। तो चार फॉर्मूलाज हो गए। अगर दोनों एक दूसरे के आमने सामने आ रहे हैं, मतलब कि जो ऑब्जर्वर है, जो ऑब्जर्वर है वो इधर आ रहा है और जो सोर्स है वो इधर आ रहा है, है ना, ये सोर्स इधर आ रहा है और एक्चुअल फ्रीक्वेंसी न्यू not है, तो इस ऑब्जर्वर को क्या सुनाई देगा? ये सुनाई देगा, तो ये सुनाई देगा। ये पांचवा फॉर्मूला। वैसे मेरे हिसाब से सारे फॉर्मूला में से ये एक यूनिवर्सल फॉर्मूला है। अगर आपको ये याद है ना, आपको सारे केस पता लग जाते हैं। कैसे? सोचें, अगर मान लो ऑब्जर्वर मूव नहीं कर रहा, ऑब्जर्वर रेस्ट पे है, तो you zero क्या हो जाएगा? जीरो। You not zero है, तो आपका ये फॉर्मूला भी क्या हो जाएगा? जीरो। पहला फॉर्मूला तैयार हो गया, चेक कर लो। और सोचो अगर आपका ऑब्जर्वर मूव कर रहा है, सोर्स मूव नहीं कर रहा, चेक कर लो, दूसरा फॉर्मूला तैयार हो गया। सारे केस तो निकले इसमें से। और अगर एक दूसरे के आमने सामने आ रहे हैं तो ये फॉर्मूला। और अगर किसी ने भी डायरेक्शन चेंज की तो वो टर्म माइनस, जैसे ऑब्जर्वर और सोर्स इधर आ रहे हैं, अगर ऑब्जर्वर इधर चला गया, सोर्स इधर चला गया, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। सारे केस इसी फॉर्मूले में से निकल आएँगे। यूनिवर्सल फॉर्मूला है, जबरदस्त फॉर्मूला है। ठीक है, यहां तक कोई डाउट इसमें? नेक्स्ट है, एक और केस है जो बहुत कंपटीशन में आया करता था, वैसे कंपटीशन में आता था, वो तो एनसीईआरटी बेस्ड फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। ये आता था, एक कार का ड्राइवर हॉर्न बजा रहा है, सायरन बजा रहा है, बजाता बजाता दीवार से साउंड टकरा रही है और वापस आ रही है। तो इससे पूछा कि तेरी फ्रीक्वेंसी क्या है हॉर्न की, इसने कहा न्यू नॉट. अब सोचो दीवारों के कान है, दीवार सुन रही है, दीवार को फ्रीक्वेंसी न्यू नॉट सुनेगी नहीं, क्योंकि जो सायरन है, सोर्स है, वो मूव करता हुआ आ रहा है और ऑब्जर्वर रेस्ट पे है, उसको न्यू डैश सुनेगी, वो as it is nu dash को रिफ्लेक्ट करके वापस छोड़ देगा। अब कार के ड्राइवर को क्या सुना, ये क्वेश्चन है। अब कार का ड्राइवर अब क्या बन गया, ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर भाग रहा है और ये सोर्स बन गई दीवार, इसको फ्रीक्वेंसी न्यू डबल डैश सुनाई देगी, न्यू नॉट से न्यू डैश, न्यू डैश से न्यू डबल डैश। तो अगर ड्राइवर चलता चलता हॉर्न बजा रहा है, दीवार से टकरा के साउंड सुन रही है, तो ये फॉर्मूला यूनिवर्सल फॉर्मूला है, वही फॉर्मूला है जो अभी हमने किया। बस इसमें ये अच्छी बात ये है, वही कार का ड्राइवर ऑब्जर्वर है और वही सोर्स है, तो जहाँ you not है वहाँ यूएस कर दो, ये फॉर्मूला एप्लीकेबल है, बात ही खत्म, प्रूफ करना ही नहीं है, बस फॉर्मूले के साथ ही क्वेश्चन चल रहे हैं इसमें। तो समझ में आ रहा है यहाँ तक? तो सेम चीज लाइट में लगती है। लाइट के अंदर अगर स्टार, इसमें लाइट के अंदर Dopplers effect में सी का मतलब स्पीड ऑफ लाइट है, वी का मतलब स्टार की जो सोर्स है उसकी वेलोसिटी है। इमेजिन करते हुए अर्थ रेस्ट पे है, स्टार मान लो पास आ रहा है with the velocity of v, actual light की फ्रीक्वेंसी न्यू नॉट है, हमें फ्रीक्वेंसी इतनी दिखाई देगी। और अगर स्टार ये, ये दिखाई देगी, ये नहीं, और अगर स्टार दूर जा रहा है तो v की जगह माइनस we, ये दो फॉर्मूलाज लाइट में चलते हैं, सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड ही आना है। तो दो फॉर्मूलाज क्लियर है यहाँ तक, ठीक। तो वो फॉर्मूला साउंड के और ये लाइट के जो आपको हेल्प करेंगे इसमें इन क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। लाइट के अंदर क्या होता है, जब स्टार दूर जाता है तो कलर लाइट का ब्लू दिखता है यूनिवर्स में, और कोई स्टार अगर पास आ रहा है, सॉरी, अगर स्टार क्या कर रहा है, अप्रोच पास आ रहा है तो कलर ब्लू दिखता है, और अगर दूर जा रहा है तो रेड दिखती है लाइट, रेड फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है, कम फ्रीक्वेंसी रेड की होती है। तो जब स्टार पास आ रहा है, कलर ब्लू है, इसको बोलते हैं ब्लू शिफ्ट। और अगर दूर जा रहा है स्टार, दूर दूर जा रहे हैं, तो उसको बोलते हैं रेड शिफ्ट। आपने एक स्टेटमेंट सुनी होगी, universe is expanding, universe expand हो रहा है, साइंटिस्ट लोग बोलते हैं, दूर दूर जाता जा रहा है, वो कलर से पता लग रहा है क्योंकि ज्यादातर लाइट के कलर रेड है, तो सब स्टार दूर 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 जा रहे हैं, जाके तो देखा नहीं किसी ने स्टार को, तो लाइट के कलर से बता देते हैं Dopplers effect से एग्जैक्टली क्या है। सिर्फ यही नहीं, चलान कट रहे हैं, कटते हैं गाड़ियों के, एक सेकंड पता है कि गाड़ी की स्पीड क्या है, सौ की स्पीड है, Dopplers effect है दोस्त।
वेव्स आती हैं, टकरा के आपसे टकरा के, गाड़ी से टकरा के वापस चली जाती हैं। फ्रीक्वेंसी में चेंज है, वो फ्रीक्वेंसी का चेंज जो कार की वेलोसिटी है वो बता देगा। सेम फॉर्मूला तो ऊपर लगते हैं, सेम इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर डॉपलर की मशीन काम करती है और आपकी स्पीड बता देती है कि स्पीड है क्या एक्चुअल में, है कि नहीं कमाल, ठीक है। तो ये Doppler effect है। कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव हमने नहीं करना नहीं है, प्लस टू का पार्ट है और ये पार्ट है, ठीक है। ये मैं आपको रिकॉर्डिंग अपलोड करके दूंगा न्यूमेरिकल्स की, इंटरेस्टेड स्टूडेंट जो भी होंगे वो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इसको अपलोड कर दूंगा कल मैं।